Students, this is Ruchir Chauhan. So बच्चों, जैसा कि हम सभी को पता है कि CBSE ने टर्म वाइज Syllabus को रिलीज़ कर दिया है, ठीक है बच्चों। तो आज हम यहाँ पर क्लास टेंथ के लिए टर्म वाइज Syllabus देखने वाले हैं, ठीक है। मैं आपको बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ, जिससे कि आपकी ऑथेंटिफिकेशन भी इसका बना रहेगा कि CBSE ने वाकई, अ, Syllabus अपनी साइट पर डाल दिया है। तो कैसे हम चेक करेंगे वो हम पहले देखते हैं। पहले क्या करना है, गूगल पे CBSE आपको टाइप कर देना है एंड then यहाँ पर सर्च करना है। ओके, ये आप सर्च करोगे यहाँ पे तो क्या आएगा आपका CBSE central board of secondary education. यहाँ पर बच्चों आपको क्लिक कर देना है। Then ये साइट आपकी ओपन हो जाएगी एंड then नीचे जाके आपको एकेडमिक वेबसाइट इस पर क्लिक करना है। एकेडमिक आ जाएगा। उसके बाद आपको कुछ नहीं है, आपका यहाँ पे करिकुलम जो आ रहा है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो ये देख सकते हो आप टर्म वाइज करिकुलम 2021-22, तो इस पर क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पर टर्म वाइज Syllabus आ गया है आपका, term wise secondary curriculum ninth and tenth. तो इस पर क्लिक करते हैं बच्चों, क्योंकि हम यहाँ पर आज क्लास टेंथ का देखने वाले हैं। तो यहाँ पर क्या है बच्चों, देखो टर्म वाइज लैंग्वेज है, टर्म वाइज मेन सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, मेन, मेन सब्जेक्ट ग्रुप। तो हम यहाँ पर लैंग्वेज में अगर देखना चाहते हैं तो लैंग्वेज से इंग्लिश है, हिंदी, उसका Syllabus देख सकते हैं बच्चों। और यहाँ पर अगर आपको, अ, मेन सब्जेक्ट जैसे कि साइंस है, मैथ है, तो अगर हम वो देखना चाहते हो तो यहाँ क्लिक कर सकते हैं आप टर्म वाइज मेन सब्जेक्ट पे। तो यहाँ पे मेरा सब्जेक्ट जैसे साइंस है, तो चलिए उसकी बात कर लेते हैं, टर्म वाइज साइंस। अब यहाँ पे डाउनलोड था मेरा ऑटोमेटिक, यहाँ पे क्लिक करेंगे डाउनलोड हो जाएगा। तो ये देखो डाउनलोड कर लेते हैं बच्चों, और यहाँ से आपका ये ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो ये दे रखा है बच्चों साइंस, ठीक है, क्लास नाइन्थ एंड टेंथ 2021-22। अब मैं प-, बात कर लेता हूँ, देखिए स्टार्टिंग में क्लास नाइन्थ का दे रखा है, तो टर्म वन और टर्म टू का हम लोग पहले बात करते हैं टेंथ की, क्योंकि वो बोर्ड है। तो ये रहा बच्चों कोर्स स्ट्रक्चर क्लास टेंथ, ठीक है, एवोल्यूशन स्कीम। देखिए यहाँ पे theory term one and term two, okay. तो अब यहाँ पे साफ-साफ देख सकते हो टर्म वन और टर्म टू, ये रहा। टर्म वन में क्या है, यूनिट वन में क्या है आपका केमिकल, ठीक है, chemical substance nature and behaviour, इसमें चैप्टर वन टू थ्री होंगे। वर्ल्ड ऑफ लिविंग, इसमें चैप्टर सिक्स है, and natural phenomena chapter ten and eleven. फिर टर्म टू इसी तरीके से दे रखा है आपका, ठीक है। तो थ्यो-, जो टोटल थ्योरी है टर्म वन और टर्म टू मिला के एट्टी मार्क्स का हो जाएगा। और अगर आप देखते हो यहाँ पे टर्म वन का जो एग्ज़ाम होगा वो चालीस का, और ऐसी टर्म टू का चालीस का एग्ज़ाम होगा, ठीक है। फिर इंटरनल असेसमेंट जो होंगे टर्म वन में टेन मार्क्स का और इंटरनल असेसमेंट टर्म टू में टेन मार्क्स का, टोटल हो जाएगा आपका हंड्रेड मार्क्स का। अब यहाँ पे Syllabus देख लेते हैं। Syllabus में क्या है, देखो यहाँ पे टर्म वन के लिए यूनिट वन, ठीक है, दे रखा टर्म वन के लिए, जैसे chapter one chemical reaction and equation, उसका पूरा पूरा Syllabus आपका दे रखा है, आप देख सकते हो यहाँ पे। ऐसे ही chapter two acid base and salt, then chapter three metals and non metals, okay.
अब आप देख सकते हो यूनिट टू में वर्ल्ड ऑफ लिविंग, ठीक है। फिर चैप्टर सिक्स है, इसमें लाइफ प्रोसेस एंड थीम है उसके बाद how things work. तो यहाँ पे यूनिट थ्री में आ जाइए नेचुरल फिनोमिना, जो कि Physics का पोर्शन है, light reflection and refraction and human eye and colourful world. देखो बच्चों ये बात याद रखो, इस बार जो Physics में से आपका एक चैप्टर ख़त्म हो गया तो यहाँ पे कुल चार चैप्टर ही हैं। ओके, तो यहाँ पे दो चैप्टर आ रहे हैं, रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन, या कह सकते हो light reflection and refraction and human eye and a colourful world. तो ये Physics का पोर्शन था। ओके, उसके बाद ये टर्म टू आ जाते हैं आपका। टर्म टू में आपका दे रखा है chapter number four carbon and its compound, chapter five periodic classification of elements, और उसके बाद how do organism reproduce, then heredity and evolution. फिर चैप्टर फोर्थ है, ऐसी तरह के आपका यहाँ पे बहुत सारे चैप्टर्स दे रखे हैं। तो यहाँ पे टोटली आपका डिवाइड कर रखा है, ओके, टर्म वन और टर्म टू में। ओके, तो कोई दिक्कत नहीं होगी बच्चों आपको। सबसे बड़ी बात एक और है बच्चों, बच्चों के मन में आ रहा है कि क्या इस बार भी Syllabus रिड्यूस हुआ है, तो बिल्कुल ये रिड्यूस Syllabus ही है बच्चों। जैसा कि प्रीवियस ईयर में, इससे जो पहला ईयर था उसमें स्कूल्स आपके ओपन नहीं हुए थे, हम सभी जानते हैं, तो CBSE ने थर्टी परसेंट Syllabus रिड्यूस किया था। तो ये वही जो थर्टी परसेंट रिड्यूस Syllabus है वही एज it is paste कर दिया है, बस दो सेक्शंस में डिवाइड कर दिया है, ठीक है, तो टर्म वन और टर्म टू। ओके, मुझे लगता है आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से हम यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं, कैसे हम Syllabus देख सकते हैं, टर्म वन में क्या कौन से चैप्टर्स हैं, टर्म टू में कौन से चैप्टर्स हैं, और यहाँ पे बच्चे क्लास नाइन्थ वाले भी इसी तरीके से चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो Syllabus हाँ बिल्कुल रिड्यूस हुआ है, ये थर्टी परसेंट रिड्यूस Syllabus है, और जो Syllabus लास्ट ईयर था वही Syllabus है, और Syllabus यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है बच्चों। साथ ही साथ मैं इसका लिंक भी आपको, अ, शेयर कर दूँगा, ठीक है। चलिए, thank you very much.